इस रेमेडी का यूज़ करकर आप अपनी काली गर्दन, काले हाथ और पैर और काले गुठने काली कोनी से छुटकारा पा सकते हैं बहुत ही अच्छी रेमेडी है एक बार में ही आपको फरक नजर आ जाएगा इसके डेली यूज़ से आपके गर्दन का रंग गोरा हो जाएगा इसका आप अगर यूज़ रेगुलर करते हैं तो वन वीक में ही आपको इसका रिजल्ट मिलने वाला है आपके गर्दन भी गोरी हो जाएगी अगर आप हातों पर लगा रहे हैं पैरों पर लगा रहे हैं या गुटनों पर लगा रहे हैं तो वो भी आपके गोरे होने लगेंगे वर्न वीक में ही आपको फरक नजर आने लगेगा बहुत easy सी remedy है easily आप इसे घर पर बना सकते हैं और लगा सकते हैं और इसका कोई side effect भी नहीं है तो इस remedy को बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक clean bowl ले लेंगे और फिर हमें लेना है coconut oil तो coconut oil क्या हम one spoon ले लेंगे एक चमच हम coconut oil की ले लेंगे हमारा second ingredient है वो है ये colgate toothpaste आपको toothpaste ऐसा लेना है जो white हो तो एक चमच हम इसकी ले लेंगे और अब जो हमारा third ingredient है वो है salt आपके घर में जो भी नमक यूज किया जाता है वो आप आदा चमच ले लें तो आदा चमच या मैंने नमक लिया है अब इन्हें हम अच्छे से mix कर लेंगे यह आपको 25-30 सेकंड तक अच्छे से mix करना है जिससे कि अच्छे से combine हो जाएं कि अच्छे से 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 कि मैं आपको यह बताती हूं कि इस remedy को में किस तरह से apply करना है तो मैं आपको अपने hand पर करकर दिखा रही हूं जिधर भी आपको apply करना है आप उधर कर सकते हैं तो इस तरह से यह लेंगे और इस तरह से हम लगा लेंगे कि इस तरह से लगाने के बाद अब हमें इसकी मसाज करनी है तो मसाज करने के लिए हम यूज करेंगे लैमन का लैमन से हम मसाज करेंगे इस तरह से और तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा जूस निकालते रहेंगे यह मसाज आपको 15 मिनट तक करनी है इससे क्या होगा कि जो भी हमारी डैड स्किन होगी वो रिमूम हो जाएगी अब मैं आपको बताती हूं कि इसमें जो मैंने कोकोनेट ओयल का यूस किया है वो हमारी स्किन को मॉस्चराइज करता है साथ ही हमारे स्किन से डेट सेल्स को निकालने में हेल्प करता है और इसमें जो मैंने कोलगेट का यूज किया है ये हमारे स्किन को लाइटन करने में हेल्प करता है और इसमें जो मैंने सॉल्ट का यूज किया है नमक का ये भी हमारे skin से dead cells को निकालने में help करता है जितनी भी हमारे हाथ पर गंद की धूल, dust जमा हो जाती है उसे ये बाहर निकाल देता है और lemon आप जानते होंगे कि lemon भी हमारे skin के लिए कितना अच्छा होता है हमारे face के लिए भी बहुत जाद अच्छा होता है ये भी हमारे daddy skin को remove करता है साथ ही हमारे skin को light and light and करने में help करता है तो इस तरह से आप अच्छे से massage करेंगे इसकी 10-15 मिनट आपको पहली बार लगा कर ही इसका फरक नजर आ जाएगा आप एक बार ही लगा कर देखें तो आपको फरक नजर आने लगेगा तो इस तरह से हम massage करते रहेंगे गर्दन काली है, कोनी काली है, गुटने काले है या आपके हाथ पर काले हैं तो वहाँ आप इसे apply कर सकते हैं कर देखें मैंने अपना hand wash कर लिया है, आपको फेयर लग रहा होगा, देखें दोनों हाथों में कितना difference है आपको first time लगा कर इसका बहुत अच्छा result मिलेगा, आपको धरान रह जाएंगे कि वाकई बहुत अच्छी remedy है देखें दोनों हाथों में difference है ये हाथ जादा गोरा है और ये कम है तो ये बहुत अच्छी remedy है, आप इस तरह से इसे regular use कर सकते हैं, इसका कोई side effect नहीं है तो जिदर भी आप apply करना चाहते हैं, कोनी काली है, गुटने काले हैं, या गर्दन काली है या हाथ पैर आपके काले हैं, तो आप वहाँ इसे apply कर सकते हैं, इसका बहुत अच्छा आपको result मिलेगा और easily आप इसे घर पर बना सकते हैं और लगाना भी easy है तो इस तरह से आप इसे जरूर try करिएगा देखें तो तीनों ही चीज़े आपको easily घर पर मिल जाएंगी, नमक का इस्तमाल भी हम अपने किचन में करते हैं, खाना बनाने में और coconut oil का भी हम यूज़ करते हैं अपने बालों में लगाने के लिए और जो मैंने कोलगेट लिया यह तो आपके घर में मिली जाएगा और अगर कोलगेट आप यूज़ नहीं करते तो कोई दूसरा paste ले सकते हैं लेकिन वह white होना चाहिए तो इस तरह से इस remedy को आप try करें आपको इसका result बहुत अच्छा मिलने वाला है आप मेरे से कुछ पुछना चाहते हैं तो कॉमेंट्स करकर पूस सकते हैं मैं उसका reply आपको जरूर दूंगी और अपना result मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा कि आपको मेरी ये remedy कैसी लगी है और वीडियो अच्छी लगी है तो like share जरूर कर दीजेगा जादा से जादा शेयर करिएगा अपनी family में friends में relatives में और try जरूर करिएगा अगर आप शेयर भी नहीं करें तो try जरूर करिएगा और वीडियो अगर आप first time देख रहे हैं तो please channel को subscribe कर दीजे साथ ही bell icon को press कर दीजे हम फिर मिलेंगे एक अच्छी सी useful से वीडियो के साथ तब तक के लिए take care stay healthy and bye bye